हेलो डियर स्टूडेंट्स, आज के इस सेशन में हम GOLD के बारे में दोस्तों डिस्कशन करेंगे। GOLD एक बहुत ही ब्राइट कलर, अ, मटेरियल है, ब्राइट, ब्राइट येलो कलर दोस्तों। ये जनरली मेटालिक लस्टर आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा, मेटालिक लस्टर आपको देखने को मिलेगा। ओके, ये जे-, ये दोस्तों बहुत ही रेजिस्टेंस मिनरल है। और हार्डनेस, हार्डनेस कितना है दोस्तों GOLD का? हार्डनेस है आपका 3 हार्डनेस, बट इसका दोस्तों स्पेसिफिक ग्रेविटी जो है, स्पेसिफिक ग्रेविटी जो है दोस्तों बहुत ही ज़्यादा है, 19.32। ओके, स्पेसिफिक ग्रेविटी है। और आइसोमेट्रिक सिस्टम में GOLD जनरली क्रिस्टलाइज करता है। कौन सा सिस्टम दोस्तों? Isometric system, cubic, having the A1, A2 and A3 axes are equal and all the axes are mutually perpendicular to each other. आपको दोस्तों दुनिया में GOLD जो होते हैं नेटिव फॉर्म में मिलेंगे, जिसको आप नेटिव GOLD भी बोलते हो, नेटिव GOLD, ओके, अ, जो कि general last stage of crystallization में बनता है। उसके अलावा दोस्तों GOLD अमलगम मिलता है, GOLD अमलगम जो कि दोस्तों सिल्वर के साथ GOLD, मतलब कि GOLD प्लस सिल्वर एक का एक मिक्स प्रोडक्ट होता है। उसके बाद दोस्तों GOLD telluride, GOLD telluride, telluride का दोस्तों चार वैरायटी होते हैं। एक होता है आपका सिल्वानाइट, सिल्वानाइट, ओके, कालाभाराइट और दोस्तों पेटजाइट एंड नाग्याजाइट, नाग्याजाइट। ये दोस्तों आपको चार वैरायटी ऑफ GOLD मिल जाएंगे। नेटिव GOLD बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही मतलब कि आप हा-, लास्ट स्टेज ऑफ क्रिस्टलाइजेशन में जनरल नेटिव GOLD आपको मिलेगा। जो GOLD होता है दोस्तों वो आइसोमेट्रिक सिस्टम में क्रिस्टलाइज करता है। स्पेसिफिक ग्रेविटी दोस्तों याद रखना GOLD का बहुत ही ज्यादा है, 19.32। हार्डनेस दोस्तों GOLD का मतलब कि 3। ओके, अ, नेचर में आपको GOLD टेलुराइड देखने को मिलेगा। अ, और जितने भी मोड ऑफ फॉर्मेशन है, ओके, GOLD कैसे बनता है दोस्तों, जनरली दोस्तों हाइड्रोथर्मल फ्लूइड के कारण आपको हाइड्रोथर्मल फ्लूइड के कारण दोस्तों, जो कि लास्ट स्टेज ऑफ क्रिस्टलाइजेशन होता है, हाइड्रोथर्मल फ्लूइड के कारण दोस्तों ये बनता है। और कभी-कभी GOLD दोस्तों आपको मतलब कि कॉन्टैक्ट मेटासोमेटिज्म के कारण, contact metasomatism activity, contact metasomatism activity के कारण आपको दोस्तों GOLD देखने को मिलेगा। कुछ दोस्तों माग्माटिक कोज भी होते हैं, last stage of magmatic crystallization, magmatic crystallization, okay, late magmatic crystallization, और दोस्तों कुछ रेसिडुअल कंसंट्रेशन के वजह से भी, कुछ दोस्तों रेसिडुअल कंसंट्रेशन, ये जो चार मेथड है दोस्तों GOLD का बहुत इंपॉर्टेंट है। ओके, और कभी-कभी दोस्तों आपको मतलब कि ईयरली माग्मेटिक में कम मिलता है, लेकिन ये जो रेसिडुअल भी दोस्तों माग्मेटिक के अंदर ही आता है, जो कि लेट माग्मेटिक क्रिस्टलाइजेशन होता है। ओके, और कॉन्टैक्ट मेटासोमेटिज्म एक इंपॉर्टेंट एक ये दोस्तों आपका हाइड्रोथर्मल, ये दोनों जो एक्टिविटी होते हैं दोस्तों बहुत ही इनमें से आपको GOLD का फॉर्मेशन देखने को मिलता है। ओके, और भी एक डिपॉजिट होते हैं दोस्तों lode deposit. Okay, lode deposit भी लास्ट स्टेज ऑफ क्रिस्टलाइजेशन में जनरली बनता है। प्राइमरी GOLD जितने भी होते हैं जो कि बचे हुए होते हैं लास्ट स्टेज ऑफ क्रिस्टलाइजेशन में, तो ये दोस्तों इंजेक्ट करते हैं कोई भी वेन से, कोई भी क्रैक से, कोई भी रॉक ओपनिंग से। वहाँ पे दोस्तों GOLD, अगर GOLD का जो माग्मा होता है, फ्लूइड होता है, अगर रहे मतलब कि वो क्रैक एंड फ्रैक्चर में अगर घुस गया तो डेफिनेटली वो जब क्रिस्टलाइज करेंगे तो आपको वहाँ पे GOLD देखने को मिलेगा दोस्तों। तो जो प्रोसेस आपको बताया GOLD फॉर्मेशन का मोड ऑफ ऑकरेंस, पहला क्या है दोस्तों, hydrothermal fluid, okay, contact metasomatism process, magmatic crystallization, residual concentration and lode deposit. Okay, और दोस्तों कुछ GOLD जो होते हैं जो कि सेडिमेंट्री प्रोसेस में भी जो कि प्लास्टर डिपॉजिट होते हैं दोस्तों, placer deposit, placer deposit generally ये हमारा इंडिया में जो क्राटोनिक बेल्ट होते हैं, आप समझ लीजिए दोस्तों आपका एरिया हो गया सिंहभूम एरिया, सिंहभूम एरिया। इस एरिया में दोस्तों एक एरिया है जहां पे एक वेन डिपॉजिट हुआ है। ओके, इसी वेन में दोस्तों कुछ GOLD सैंपल आपको यहाँ पे मिलेंगे। ओके, उसके बाद दोस्तों यहाँ पे वेदरिंग इरोजन एक्टिविटी हो रहा है। वेदरिंग इरोजन में एक ये आप समझ लीजिए कि दोस्तों हमारा एक रिवर है, तो रिवर के कारण रिवर तो इस तरफ से मतलब फ्लो कर रहा है, तो इसी रिवर के द्वारा वेदरिंग इरोजन के कारण यहाँ से जो आपको माग्मा देखने को, सॉरी GOLD का जो लोड डिपॉजिट देखने को मिल रहा है, रिवर के वेदरिंग इरोजन के कारण दोस्तों ये प्लास्टर डिपॉजिट करेगा यहाँ पे GOLD. आपको जो GOLD है दोस्तों यहाँ पे कुछ देखने को मिलेगा, जो GOLD दोस्तों यहाँ से ड्रिफ्टेड होके यहाँ तक आया, क्यों दोस्तों, रिवर की फोर्स की वजह से। सो, इसको हम क्या बोलते हैं दोस्तों, प्लास्टर डिपॉजिट ऑफ GOLD. और इंडिया पे बहुत जगह पे दोस्तों जैसे कि स्वर्णरेखा रिवर हो गया, वहां पे GOLD डिपॉजिट ऐसे ही होता है। ओके, और बहुत लोग मतलब कि प्लास्टर GOLD को मतलब कि वहां से ही दोस्तों एक्स्ट्रा एक्सप्लोरेशन करते हैं। ओके, मैनुअली वो करते हैं दोस्तों, यही होता है जनरली। ये सिंहभूम स्टेट में होता है, सिंहभूम मतलब कि झारखंड, ओके, सिंहभूम क्राटन के अंदर ये आता है। और दोस्तों अब हम मतलब कि देखेंगे important deposit of gold, okay. जो मेन डिपॉजिट होता है धोरवार क्राटन में आपको GOLD देखने को मिलेगा। धोरवार क्राटन में आपको मतलब कि GOLD डिपॉजिट देखने को मिलेगा। यहाँ पे दोस्तों लोड डिपॉजिट हुआ है, okay. Generally Kolar, Kolar gold field बहुत ही फेमस है दोस्तों, कोलार GOLD फील्ड। और दोस्तों और एक GOLD माइन हमारा आ, मतलब कि हो गया हुट्टी GOLD फील्ड, हुट्टी, जो कि दोस्तों आपका ये भी कर्नाटका में है, कोलार भी, हुट्टी भी दोस्तों आपका कर्नाटका में है। These are the most important gold field of Archean system in India. उसके बाद दोस्तों आपको रामगिरी में मिल जाएगा कुछ बहुत इंपॉर्टेंट डिपॉजिट है, Ramgiri, okay, Anantapur district of Andhra Pradesh, ये दोस्तों एपी के अंदर आता है रामगिरी एरिया। और आपका दोस्तों गडग कर्नाटका, गडग एरिया में कुछ एक्सप्लोरेशन एक्टिविटी होता है जो कि ग्रीनस्टन बेल्ट के अंदर आता है GOLD, गडग सॉरी गडग, वो भी दोस्तों आपका कर्नाटका में है, ओके। और आपका Wynad, W Y N A D, Wynad, जो कि है दोस्तों तमिल पे, तमिलनाडु पे है, okay. South India is famous for generally gold, okay. और भी है दोस्तों मतलब कि सिंहभूम क्राटन में कुंद्रा कोचा, ओके, एरिया का नाम क्या है, कुंद्रा कोचा, ओके, जो कि बिहार में, बिहार झारखंड एरिया में दोस्तों आपको सिंहभूम क्राटन के अंदर ही आता है दोस्तों, ओके। और भी बहुत सारे एरिया पे जैसे कि प्लासर GOLD डिपॉजिट, ये लोड डिपॉजिट के अंदर आया दोस्तों। कुछ डिपॉजिट होते हैं आपका प्लासर डिपॉजिट में, प्लासर डिपॉजिट को कौन सा एरिया पे दोस्तों आप लोहित रिवर हो गया, मतलब कि दिहांग रिवर, सुबनसिरी रिवर, ये आसाम के नॉर्थ ईस्ट में होता है दोस्तों, Subansiri river, okay, Lohit river Arunachal Pradesh में आपको देखने को मिलेगा लोहित रिवर, ओके। और Dihang river, Dihang, Dibang, Dihang river, then दोस्तों आपका और भी मतलब कि स्वर्ण रेखा रिवर, Rekha river Swarna Rekha river दोस्तों मतलब कि सिंहभूम एरिया पे बहुत ही फ़ेमस है, वहाँ पे सुना प्लासर के हिसाब से आपको देखने को मिलेगा GOLD. ओके और दोस्तों कोयल रिवर जो होता है, साउथ कोयल रिवर, ओके ये सब दोस्तों आपको वहाँ पे प्लासर डिपॉजिट देखने को मिल जाएगा GOLD का। बस यही था most important state for gold exploration in India और कर्नाटका, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु। और प्लासर डिपॉजिट में आप देख सकते हो नॉर्थ ईस्ट पार्ट का बहुत सारे रिवर वहाँ पे GOLD दोस्तों जनरली देखने को मिलता है। ओके यही है दोस्तों gold and major gold Singhbhum area पे दोस्तों आपको मिल जाएगा। Anantapur district, Ramagiri, Hutti, okay Dharwad, Hassan area, okay Purna area, okay यही एरिया में दोस्तों आपको जनरली GOLD देखने को मिलेगा।